दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, हम अपने सुख से उतने सुखी नहीं होते, हम अपने दुख से भी उतने दुखी नहीं होते जितने हम अपने करीबी लोगों के सुख से दुखी होते हैं। भले कोई मुखौटा लगाकर अपने मित्र के कामयाबी को देखकर कहे कि मैं बहुत खुश हूं, मगर हकीकत में ऐसा बहुत ही कम होता है। दोस्त, एक बार एक व्यक्ति हाथ में हथियार लिए किसी खास मिशन पर जा रहा था। उसे रास्ते में महात्मा बुद्ध का आश्रम दिखाई दिया। उस व्यक्ति ने सोचा, जब बुद्ध का आश्रम देख ही गया तो थोड़ा चल के उनसे भी मिल लेते हैं। सुना है उनके पास हर किसी के समस्याओं का हल होता है। वह बुद्ध के आश्रम के ओर चल दिया। जाकर बुद्ध को प्रणाम किया और बोला, आपके पास तो हर समस्या का हल है। मैं आजकल बहुत परेशान चल रहा हूं। ये देखिए मेरे हाथ में हथियार, मैं इससे अपने ही मित्र का हत्या करने जा रहा हूं, क्योंकि उसने बहुत बड़ा धोखा किया है मेरे साथ। अगर मैं उससे अधिक अमीर बन जाता तो उसे छोड़ देता, पर क्या करूं, लाख प्रयास करने के बावजूद भी हमारा व्यवसाय चौपट हो गया है। आप कोई मार्ग मुझे बता दें जिस पे चल के मैं उस मित्र से अधिक अमीर बन सकूं, तो आपकी बहुत बड़ी कृपा होगी। बुद्ध ने कहा, तुम्हारे लिए मार्ग है मेरे पास, जिस पर चल के तुम वो सारा कुछ हासिल कर सकते हो जो तुम पाना चाहते हो। उस व्यक्ति ने कहा, प्रभु कृपा करके वो मार्ग बताइए हमें। बुद्ध ने कहा, तुम अपने ही मित्र की हत्या करना क्यों चाह रहे हो? अगर पूरी सच्चाई मुझे बता दोगे तो मैं वह रास्ते भी बता दूंगा जिस पर चलकर तुम सफलता पा सकते हो। उस व्यक्ति ने कहा, मैं और मेरा मित्र इस नगर में दस साल पहले आए थे। मेरे पास पहले से काफ़ी अधिक धन था। मैंने अपना कारोबार शुरू कर लिया। मेरा व्यापार बहुत बढ़िया चलने लगा और देखते ही देखते मैं बहुत धनवान हो गया। फिर एक दिन वह मेरा मित्र मेरे पास आया और अपना व्यवसाय करने के लिए मुझसे मदद मांगा। चूंकि वह मेरा मित्र था, मैंने पैसों से उसकी मदद कर दी। उसने अपना खुद का व्यवसाय शुरू कर लिया। बाद में मेरे पैसे भी वापस कर दिए उसने। उसका कारोबार दिन दूना रात चौगुना बढ़ने लगा और इधर मैं उससे ईर्ष्या करने लगा। मुझे उसकी तरक्की देखकर जलन होने लगी। वह मुझसे भी अधिक धनवान बन गया। मैं हमेशा यही सोचने लगा कि मैंने ही उसे हेल्प किया, मेरे ही पैसों से उसने कारोबार स्टार्ट किया और आज हमसे भी अधिक अमीर बन गया। यह मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ कि वह मुझसे आगे निकले। मैंने उसका व्यवसाय चौपट करने के लिए तरह तरह का षड्यंत्र रचने लगा। कई तरह के हथकंडे अपनाए। कुछ बिजनेस खराब भी हुआ उसका, मगर फिर भी वो मुझसे अधिक धनवान बना रहा। इधर उसको नीचा दिखाने के चक्कर में मेरा व्यवसाय पूरी तरह से चौपट हो गया। अब तो पारिवारिक खर्च भी बड़ी मुश्किल से निकल पाता है। ये सब मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ तो मैंने प्लानिंग कर लिया उसकी हत्या करने की। ना रहेगा बांस ना बाजेगी बांसुरी। मगर संयोग से आपका आश्रम दिखा और मैं आपके शरण में आ गया कि शायद यहाँ कोई सुंदर सा मार्ग मिल जाए हमें। बुद्ध ने कहा, क्या उस मित्र से अधिक धनवान और भी लोग हैं नगर में?
व्यक्ति ने कहा, उससे बड़े बड़े धनवान लोग हैं। बुद्ध ने कहा, फिर उनसे आगे जाने के बारे में तुमने क्यों नहीं सोचा कभी? मित्र को ही अपना प्रतिद्वंद्वी क्यों बना लिया? तुमने उससे कभी हेल्प मांगा? व्यक्ति ने कहा, नहीं, मैं तो उससे ईर्ष्या रखता था, तो मैं कैसे मांगता उससे? बुद्ध ने कहा, मैं तुम्हें एक सही मार्ग बता रहा हूं जिस पर चल के तुम सुखी रह सकते हो। सबसे पहले तुम अपने उस मित्र से मदद मांगो, वह जरूर तुम्हारा मदद करेगा। फिर अपने कारोबार पर पहले के जैसे ध्यान दो, सिर्फ अपनी प्रगति के बारे में सोचो, दूसरों के तरक्की को देखकर दुखी होना छोड़ दो। लगातार एक साल तक सिर्फ अपने व्यवसाय पर ध्यान दो और रोज थोड़ा समय निकालकर आश्रम में भी आ जाया करो। यहाँ तुम्हें रोज नए मार्ग मिलेंगे और अपनी कमाई के कुछ अंश गरीब और जरूरतमंद में भी जरूर दान करो। ये सब तुम्हें कम से कम एक सालों तक करना है। उसके बाद हमसे बात करना, तुम्हारी कितनी तरक्की हुई, कितने सफल हुए तुम। वह व्यक्ति वहां से वापस अपने घर के लिए चल दिया। अगले दिन वो अपने मित्र के पास गया और उससे अपना व्यवसाय फैलाने के लिए मदद मांगा। वो मित्र बेहिचक उसके उम्मीद से अधिक मदद किया। एक साल में उसका कारोबार बहुत बड़ा हो गया। इस बीच वह हमेशा बुद्ध के आश्रम में जाता रहा और जरूरतमंदों का मदद भी करता रहा। एक साल बाद वह बुद्ध के पास गया तो बुद्ध मुस्कुराकर बोले, क्या तुम अपने मित्र से अधिक धनवान बन गए? व्यक्ति ने कहा, बुद्ध, उससे अधिक धनवान तो मैं नहीं बन पाया, लेकिन जो सुख, जो खुशी आज मेरे जीवन में है, शायद यह किसी के जीवन में होगा। आपने सही मार्ग बताकर मुझे जीना सिखा दिया। अब मैं सिर्फ अपने कारोबार पर ध्यान देता हूं और आज मेरा सोच इतना विकसित हो गया है कि मैं दूसरे का तरक्की देखकर, उसकी कामयाबी देखकर जलता नहीं हूं, बल्कि खुशी होती है मुझे। शायद इसीलिए मैं दिन प्रतिदिन जीवन के हर क्षेत्रों में आगे बढ़ रहा हूं। दोस्त, वीडियो को लाइक जरूर करें एवं चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। थैंक यू दोस्त, धन्यवाद।